हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Veer build house engineering में एक और नई वीडियो लेक्चर साथ। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्लास्टर में अगर आप सिर्फ इतना ध्यान रखेंगे तो क्रैक कभी नहीं आएंगे। वो कौन-कौन सी बातें हैं जो आपको समझ लेना चाहिए आज के वीडियो में, मैं वो सारी बातें आपको बताने वाला हूं कि प्लास्टर के पहले आप क्या ध्यान रखें, प्लास्टर के समय क्या ध्यान रखें और प्लास्टर होने के बाद भी आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखना है। सीधा वीडियो में चलेंगे, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, नीचे रेड कलर का आपको बटन दिख जाएगा। बात करेंगे प्लास्टर के पहले आपको क्या-क्या ध्यान रखना है। तो सबसे पहले तो आपको जो मार्किंग है, मोटार की थिकनेस है, वो सबसे पहले ध्यान रखना है। सेकंड में आएगा कि चिकन मेस, जहाँ पर भी अगर आपके ब्रिक और कॉलम के जॉइंट्स आए हैं तो वहाँ पर ब्रिक वर्क और कॉलम के जॉइंट्स के ऊपर आपको चिकन मेस लगाना ही लगाना है। और इसके बाद हम बात करेंगे जो आप सरफेस है, सरफेस में ऑलरेडी आपके अगर मान लीजिए फ्लोर सेंस है, जैसे कि मैंने बोला था सोरा, या फिर आपका जो वाइट वाइट दाग होते हैं वो हटा लेना है आपको। डैम्पनेस सरफ-, सरफेस है तो उसे भी आपको क्लीन कर लेना है। बात करेंगे इसके बाद क्वालिटी ऑफ सैंड और सीमेंट, ये आपको देख लेना है बहुत अच्छे तरीके से कि सिल्ट कंटेंट तो नहीं है। अब इसके बाद बात करते हैं प्लास्टर जब आपका हो रहा है तब आपको क्या ध्यान रखना है। इससे पहले के वीडियो में भी मैं आपको कुछ बेसिक जानकारी दे चुका हूं, लेकिन अभी मैं बता रहा हूं आपको प्लास्टर के समय आपका जो मोटार बनाने का है मिक्सिंग ट्रे, वो आपका प्लेटफॉर्म सही तरीके से आप बनाएं जिसमें मिट्टी वगैरह आने के चांसेस ना हो। उसके बाद आप जो प्लास्टर करेंगे तो उसकी थिकनेस आपको लेवल, लाइन और राइट एंगल, ये चीज़ आपको चेक करना है कि ये लाइन, लेवल और उसके एंगल सही है या नहीं। अदरवाइज़ आपको बाद में जब आप पुट्टी करते हैं तब बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है या फिर आप वाइट वॉश करते हैं। इसके बाद प्रोपोर्शन ऑफ मिक्स, अब प्लास्टर के समय जो आप प्रोपोर्शन ले रहे हैं यानी कि रेशो ले रहे हैं मटेरियल का, जिसमें सीमेंट और सैंड आता है यानी कि रेत और सीमेंट आता है, वो आपका प्रॉपर तरीके का होना चाहिए। क्या रेशो रहेगा ये भी समझ लीजिए। रेशो जो है आप प्लास्टर के लिए एक तीन सीलिंग में, एक चार और एक पाँच इंटरनल एंड एक्सटर्नल आप ले सकते हैं। बाकी बहुत सारे ऐसे जो प्रैक्टिकल वर्क्स हैं जिनमें यूज़ करते हैं तो एक पाँच या एक चार का ही प्लास्टर उस पर आप लोग प्रोवाइड करते हैं या फिर आप इतना प्लास्टर रेशो देते हैं। अब इसके बाद बात करेंगे addition of water proofing compound, जो कि बहुत ज़्यादा मस्ट है। आप इसमें वाटर प्रूफिंग का कंपाउंड भी ऐड कर लेना चाहिए। अगर मान लीजिए जैसे टॉयलेट है या फिर आपका कहीं ऐसी जगह है जहां पर आपको लगता है कि वाटर प्रूफिंग करना चाहिए तो आप वहां पर ज़रूर ऐड करें।
और इसके बाद हम बात करेंगे क्लीनिंग आपको कर लेना है जो भी डेड मोर्टार है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप प्लास्टर करने वाले हैं तो प्लास्टर के पहले अगर कोई पुराना आपका ब्रिक पर मोर्टार लगा हुआ है तो उसे आप क्लीन कर लें, पहले साफ़ कर लें बहुत अच्छे तरीके से। उसके बाद ही आप plastering करें और प्लास्टर की जो भी आपकी प्रोसेस है वो करें। ब्रिक में पानी वगैरह डालें आप, पानी वगैरह अगर आप डाल लेते हैं, उसको ब्रिक को थोड़ा भिगा लेते हैं तो उससे भी फ़ायदा होता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि क्लीनिंग कर लेना है जो सरफेस है वहाँ से डेड मोर्टार को। जैसे यहाँ पर अभी आप देखेंगे यहाँ पर प्लास्टर होने का है तो पहले ये सरफेस को क्लीन करना होगा, उसके बाद ही आप प्लास्टर करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। यहाँ पर अगर आपके पाइप्स वगैरह कहीं गए हुए हैं तो वहाँ पर भी आप अच्छे से, बहुत अच्छे तरीके से वाटर प्रूफिंग करें और मोर्टार सही से यूज़ करें। और जो सीमेंट स्लरी है उसका सरफेस पर आप यूज़ करें, कटिंग और स्कर्टिंग एरियाज़ वगैरह जो होंगे आपके टाइल के वहाँ पर भी आप यूज़ करें। और टॉयलेट के यहाँ पर जब आप स्कर्टिंग वगैरह या फिर टॉयलेट में आप जो टाइल्स ऊपर तक लगाते हैं तो यहाँ पर भी आपको सीमेंट स्लरी वगैरह का अच्छे तरीके से यूज़ करना है। अब बात करेंगे हम प्लास्टर के बाद आपको क्या करना है। आफ्टर प्लास्टर आपको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक ही चीज़ है, क्यूरिंग करना है। क्यूरिंग करना क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि अगर जब तक पानी नहीं मिलेगा सीमेंट को तब तक सीमेंट आपकी पकेगी नहीं, यानी स्ट्रेंथ गेन नहीं करेगी। और उसके बिना यानी पानी के बिना राख है, तो आप ये ज़रूर करें और प्लास्टर में पानी की क्यूरिंग सबसे अच्छे तरीके से करें। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। थैंक यू, शुक्रिया।